सभी प्यारे साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD constable 2025 की भर्ती के बारे में। आप सभी को पता है कि इसकी लास्ट डेट खत्म हो चुकी है। अब सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि इस भर्ती के लिए टोटल कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं और कितना कंपटीशन इस भर्ती में रहने वाला है। तो इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में आप सभी को मिल जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देख लेना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। अब वन बाय वन करके मैं आपको सारी चीजें क्लियर करूंगा, बस वीडियो को लास्ट तक आप बने रहिएगा। भले ही आप 2024 का डेटा देखेंगे तो उसका एग्जैक्ट डेट आप सभी के साथ शेयर किया था, नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया था वो भी बताया था और कितने कैंडिडेट एग्जाम में अपियर हुए थे वो भी डेटा बताया था और एग्जैक्ट डेटा निकला था। आगे बढ़ते हैं और चीजें आपको क्लियर करते हैं। देखो, सबसे पहले जो भी बच्चे SSC GD constable 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए मिशन वर्दी बैच केवल अभी आपको सिक्सटी नाइन रुपीज में मिल जाएगा। बहुत ही जल्दी इसका प्राइस बढ़ने वाला है, तो केवल उनहत्तर रुपए में आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। इसमें लाइव क्लासेस मिल जाएंगे, डाउट सॉल्विंग क्लासेस मिल जाएंगे, प्रैक्टिस क्लासेस मिल जाएंगे, पीडीएफ ई नोट्स आपको मिल जाएंगे और ये सभी मिल जाएगा आपको हमारे application study for dreams 2.0 पर, जिसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। तो वहां से जाके आप कनेक्ट हो जाओ। केवल सिक्सटी नाइन रुपीज में इतना बेहतरीन कंटेंट आपको ऑल ओवर इंडिया कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाकी का इसके अलावा SSC GD 2025, ITBP driver 2024 और टेरिटोरियल आर्मी के बैचेस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जिनमें आप कनेक्ट होकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। बहुत ही जल्दी वहां पे बहुत सारा आपको फ्री मटेरियल भी देखने के लिए मिल जाएगा जो आपको एग्जामिनेशन में काफी ज्यादा हेल्प करेगा। आगे बढ़ते हैं। देखो, यहाँ पे कुछ भर्तियों का डेटा मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। टोटल पांच भर्तियों की हम यहाँ पे बात करेंगे। मैं 2018 के डेटा के साथ आपको ये चीजें क्लियर करूंगा, जिससे कि आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझ में आ जाएं। जो चीजें मैं आप सभी को समझाता हूं, अगर बच्चे ऐसे होता है, बहुत बच्चे तो चीजों को आसानी से समझ जाते हैं, कुछ बच्चे क्या करते हैं उन्हें इग्नोर कर देते हैं, लेकिन टाइम के साथ फिर आप सभी को वो सारी चीजें फेस करनी पड़ती है, उसमें दिक्कत आती है बहुत सारी चीजें। अब यहाँ पे समझ लो कि देखो 2018 की भर्ती की अगर मैं बात करूं, 2018 की भर्ती में बावन लाख बीस हजार तीन सौ पैंतीस टोटल एप्लीकेशन फॉर्म भरे गए थे और इसके लिए जो वैकेंसी थी वो अब तक की सबसे हाईएस्ट वैकेंसी थी। इसमें जो वैकेंसी थी साठ हजार दो सौ दस वैकेंसी थी। अभी तक किसी भी भर्ती में इतनी वैकेंसी देखने के लिए नहीं मिली है 2018 से अब तक। अगर इसमें कंपटीशन की बात करें तो सबसे Low Competition इसी भर्ती में देखने के लिए मिले, मिला था। केवल 86 कैंडिडेट थे पर सीट, यानी कि एक कैंडिडेट पे दावेदार कैंडिडेट की संख्या केवल 86 थी। अगर एक्चुअल में इसकी जो, जो डेटा निकालेंगे वो और भी कम हो जाएगा, जो कि जस्ट अभी मैं आपको इसका भी क्लियर करूंगा। अब 2021 में आ जाते हैं तो 2021 में सबसे हाईएस्ट एप्लीकेशन फॉर्म भरे गए थे इकहत्तर लाख चौहत्तर हजार पांच सौ अस्सी। देखो ये चीजें जो होती हैं वो डिपेंड करता है कि करंट में कितनी भर्तियां चल रही हैं। जब कोई एक भर्ती हो तो उसके लिए हर कोई फॉर्म अप्लाई करेगा और यही चीजें यहाँ पे भी देखने के लिए मिली थी। उस टाइम भर्तियां बहुत कम निकल रही थी, तो जो भी बच्चा एलिजिबल था वो सब बच्चे ने फॉर्म अप्लाई कर दिया। जबकि वैकेंसी देखेंगे तो केवल पच्चीस हजार दो सौ।
आपकी वैकेंसी थी और सबसे हाईएस्ट कंपटीशन एक सीट पर दो सौ तिरासी कैंडिडेट थे। अगर आप 2023 2022-23 वाली भर्ती में जाते हैं तो इसके लिए चौवन लाख पंद्रह हजार नौ सौ अड़तीस फॉर्म फिलअप हुए और वैकेंसी थी पचास हजार एक सौ सतासी। हालांकि ये जो वैकेंसी थी बाद में इंक्रीज हुई, पहले एक्चुअल जो संख्या थी वो काफी कम थी, फिर इन्हें दो बार वैकेंसी आपकी बढ़ी और इनकी संख्या हो गई पचास हजार एक सौ सतासी। तो टोटल जो कंपटीशन रह गया वो रह गया केवल एक सौ सात कैंडिडेट का पर सीट पर। आपको बता देंगे जब पहले इसकी वैकेंसी थी तो यहाँ पे कंपटीशन बहुत ज्यादा दिख रहा था, कैंडिडेट परेशान था, लगभग जस्ट इससे डबल था, लगभग आप मान लो समथिंग ढाई सौ के अप्रोक्स यहाँ पे पर सीट पर कंपटीशन था। लेकिन ये जब नंबर ऑफ वैकेंसी इंक्रीज हुई तो ये जो नंबर्स हैं वो आपके कम हो गए। सेम इसी तरीके से अगर आप दो हज़ार चौबीस वाली भर्ती में देखेंगे जो करंट में आपकी चल रही है, जिसके फिजिकल मेडिकल वगैरह चल रहे हैं, उसके लिए सैंतालीस लाख पैंतालीस हजार पांच सौ एक फॉर्म अप्लाई हुए, जिसकी वैकेंसी पहले तो छब्बीस हजार एक सौ छियालीस थी, फिर लगभग बीस हजार वैकेंसी बढ़ी और वैकेंसी की संख्या हो गई छियालीस हजार छह सौ सत्रह। टोटल अगर हम बात करें तो कंपटीशन केवल यहाँ पे रह गया कितना, एक सौ एक कैंडिडेट पर सीट यहाँ पे कंपटीशन देखने के लिए मिला। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अब तक का दो हज़ार अठारह के बाद से सेकंड लोएस्ट यहाँ पे कंपटीशन आपको देखने के लिए मिलेगा, एक सौ एक पर कैंडिडेट यहाँ पे कंपटीशन देखने के लिए मिल रहा है पर सीट पर कंपटीशन। तो यहाँ पे ये कंपटीशन काफी कम आप सभी का आ गया। तो देखो ये चीजें क्या है कि वेरी करते हैं कि आपकी नंबर ऑफ जो सीट्स हैं वो कितनी बढ़ रही हैं घट रही हैं उसके ऊपर। अगर आप यहाँ पे एक्चुअल में जाएंगे तो देखो कुछ चीजें हैं, जैसे कि अगर आप दो हज़ार अठारह की भर्ती में देखेंगे तो बावन लाख में से कुल तीस लाख कैंडिडेट ही एग्जाम में अपीयर हुए थे। अगर दो हज़ार इक्कीस के में जाते हैं तो केवल लगभग उनतालीस लाख ही कैंडिडेट एग्जाम में अपीयर हुए थे। दो हज़ार बाईस तेईस की भर्ती में जाते हैं तो केवल पैंतीस लाख कैंडिडेट ही एग्जामिनेशन में अपीयर हुए थे। और अगर हम जाते हैं जो करंट की आपकी भर्ती अभी गई है उसमें केवल इकतीस लाख कैंडिडेट ही एग्जाम में अपीयर हुए थे। अगर आप ऑन एवरेज देखेंगे तो लगभग किसी भर्ती में आपको अट्ठावन, पचपन, पैंसठ, लगभग समथिंग समथिंग साठ पैंसठ प्रतिशत कैंडिडेट ही एग्जाम में अपीयर होते हैं। यानी कि जितने फॉर्म फिलअप होते हैं उतने कैंडिडेट कभी भी एग्जामिनेशन नहीं देते हैं। उसमें से समथिंग तीस से पैंतीस प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो एग्जामिनेशन में कभी बैठते ही नहीं है। तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी कि ये जो नंबर ऑफ एप्लीकेशन है ये केवल नंबर्स हैं, ये एक्चुअल कंपटीशन नहीं है। कंपटीशन आपका चेंज होता रहता है नंबर ऑफ वैकेंसी के अकॉर्डिंग, और बहुत सारे कैंडिडेट तो एग्जामिनेशन देते नहीं है। अब यहाँ पे मेन मुद्दे पे चल के आते हैं तो दो हज़ार पच्चीस की भर्ती की बात कर लेते हैं। टोटल अगर वैकेंसी आप देखेंगे तो उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी आपकी वैकेंसीज हैं। ये जो वैकेंसी है वो अभी की वैकेंसी है, आगे वो बढ़ेंगी ये आप सभी जानते हो, और ये चीज पहले से ही तय है। लगभग चालीस हजार वैकेंसी आपको बताई गई थी, चालीस हजार आपकी वैकेंसी आई और ये वैकेंसी अभी आपकी और इंक्रीज हो जाएंगी। अभी के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें कि यहाँ पे जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म की संख्या है वो करीब करीब आपको छियालीस सैंतालीस लाख ही आपको देखने के लिए मिलेगी।
एक दो लाख इसमें अप डाउन यहाँ पे हो सकता है। इसका सबसे बड़ा रीजन है कि ये जो संख्या है वो काफी ऊपर जा सकती थी, लेकिन ऊपर ना जाने के दो रीजन मैं आपको बता देता हूं। पहला तो अगर आप देखेंगे करंट में भर्तियां बहुत चल रही हैं, जैसे कि रेलवे की काफी सारी भर्ती ऑलरेडी निकली हुई है, तो कैंडिडेट का वहां पर भी फोकस है। उसके अलावा जो नंबर सेकंड चीज अगर आप देखेंगे तो हर साल भर्ती आ रही है। दो हजार बाईस तेईस वाली भर्ती आई, फिर दो हजार चौबीस वाली भर्ती आई, फिर दो हजार पच्चीस में भर्ती आ गई। तो ये क्या है, जब आपकी लगातार भर्तियां आती है ना, तो अगर आप देखेंगे तो कॉम्पिटिशन कहीं ना कहीं डाउन हो जाता है। वहीं पे अगर ये भर्ती तीन साल बाद आती तो आपको कॉम्पिटिशन देखने के लिए मिलता है। जैसे दो हजार अठारह की भर्ती थी और फिर दो हजार इक्कीस में आपकी भर्ती आई, तो फॉर्म कितने डले, इकहत्तर हजार, चौहत्तर हजार पांच सौ अस्सी, जबकि वैकेंसी कम थी, फिर भी इसमें फॉर्म डले। एक तो भर्तियां नहीं थी, ऊपर से तीन साल बाद भर्ती, तो यही चीजें हैं। मैक्स टू मैक्स मान के चलता हूं कि यहाँ पे आपको पैंतालीस से छियालीस लाख ही फॉर्म देखने के लिए मिलेंगे। और पैंतालीस से छियालीस लाख अगर हम फॉर्म यहाँ पे देखते हैं तो इसके हिसाब से समथिंग आप ये मानो कि लगभग एक सौ पंद्रह कैंडिडेट पर सीट कंपटीशन यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा अप्रोक्स। तो अगर आप समझे कि यहाँ पे बहुत ज्यादा कंपटीशन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। और ये जो कंपटीशन मैं आपको बता रहा हूँ किसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, अभी के डेटा के अकॉर्डिंग। उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी वैकेंसी की जगह अगर आपकी साठ हजार वैकेंसी हो जाती है तो हो सकता है कि सबसे लोएस्ट कंपटीशन आपको देखने के लिए मिलेगा। और एक्चुअल कंपटीशन में जब जाएंगे तो वो आपको और भी कम देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो केवल साठ पैंसठ प्रतिशत कैंडिडेट ही एग्जामिनेशन देंगे। अगर आप छियालीस सैंतालीस लाख का साठ पैंसठ प्रतिशत निकाल लो तो आपको एक्चुअल कॉम्पिटिशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो सबसे मेन चीज है कि यहाँ पे आपको घबराना नहीं है कि अगर मैं बात करूं तो टोटल फॉर्म की संख्या यहाँ पे आप सभी समझ लो, आपको ये जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको क्लियर कर देता हूं। लगभग छियालीस से सैंतालीस लाख आप इसके फॉर्म की संख्या मानो। इसके अलावा अगर मैं वैकेंसी की संख्या मानता हूं तो ये पचास हजार प्लस आपकी वैकेंसी की संख्या हो जाएगी। इसके अकॉर्डिंग कंपटीशन मानो और इसमें से छियालीस सैंतालीस लाख में से करीब करीब पैंसठ प्रतिशत ही कैंडिडेट एग्जामिनेशन में अपीयर होंगे। इसके अकॉर्डिंग आपका ओवरऑल कंपटीशन आप समझ सकते हैं। तो इसके हिसाब से अगर आप जाएंगे तो आप ये समझो कि यहाँ पे छियालीस सैंतालीस लाख कैंडिडेट हैं, जिसमें से पैंसठ प्रतिशत कैंडिडेट एग्जाम में अपीयर होते हैं, तो लगभग संख्या बैठेगी आपकी तीस लाख। और तीस लाख कैंडिडेट अगर एग्जामिनेशन देते हैं तो पचास हजार अगर आपकी वैकेंसी हो जाती है इंक्रीज होके, तो आप ये समझो कि तीस लाख कैंडिडेट पे कितने कैंडिडेट हैं, यहाँ पे पचास हजार कैंडिडेट हैं। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप कंपटीशन निकालेंगे तो पर सीट जो आपका कंपटीशन निकलेगा केवल साठ कैंडिडेट पर सीट ही आपका कंपटीशन रह जाएगा। तो आप यही एक्चुअल डेटा लगभग आपका रहेगा। ये जो मैं आपको ओवरऑल कंपटीशन दे रहा हूं, जो आपका नंबर ऑफ वैकेंसी इंक्रीज होने के बाद समथिंग समथिंग आपको एक दो कैंडिडेट का ही डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा, बाकी का लगभग आपका यही कंपटीशन रहने वाला है। तो मैं आप सभी को सिर्फ एक ही चीज कहूंगा, उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी आपको आराम से यहाँ पे सिलेक्शन देके जा सकता है। बाकी का भी आरटीआई की जब आप सभी की वो इंफॉर्मेशन आ जाएगी, आरटीआई का जवाब आ जाएगा, तो उसके बाद एक्चुअल डेटा भी आपको क्लियर हो जाएगा, जिसमें आपको कैटेगरी वाइज भी संख्या देखने के लिए मिल जाएगी कि कौन सी कैटेगरी में कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं। ये तो वैसे कंफर्म है कि जनरल कैटेगरी में कम देखने के लिए मिलेंगे और ओबीसी कैटेगरी में नंबर ऑफ एप्लीकेशन ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे, जो कि हर साल यही चीजें देखने के लिए मिल रही हैं। उम्मीद है कि ये जो पॉइंट है वो आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलती कर दी है तो उसमें करेक्शन कर लेना, करेक्शन डेट आप सभी को पता ही है। इसके अलावा जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो एसएससी जीडी के मिशन भर्ती बैच में जरूर से कनेक्ट हो जाओ। बहुत अच्छी तरीके से वहां पे डेली क्लासेस आपकी चल रही हैं, बहुत सारे बच्चे वहां से तैयारी कर रहे हैं, तो जाके फटाफट से एप्लीकेशन को डाउनलोड करो और एनरोल करके फटाफट से ज्वाइन हो जाओ। उम्मीद है कि पॉइंट आप सभी के एकदम से क्लियर हो गए होंगे कितना कंपटीशन रहने वाला है। ओवरऑल जो अपने दिमाग में लेके चलना है वो यही लेके चलना है कि एक सीट पर लगभग 60 कैंडिडेट दावेदार होंगे। इसके अकॉर्डिंग अगर आप तैयारी करते हैं तो निश्चित तौर पे आपके सामने कोई ज्यादा बड़ा चैलेंज नहीं है और आराम से आप सिलेक्शन ले सकते हैं। होपफुली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।